नमस्पर विध्यारतियों, आज हम शुक्र के नुसार राजा संबंदी विचारों पर चर्चा करेंगे, साथ में राजा की सत्ता पर किस प्रकार से नियंतरन रखा जाए, उस पर भी हम चर्चा करेंगे शुक्र के नुसार राजा का राज्य में सर्वोचिस्तान होता है वह राज्य का नेतितु करता, संचालन करता, न्याय की स्थापना करने वाला होता है राज्य का राज्य में वही स्थान है जिस प्रकार शरीर में मस्तिश का होता है शुक्र ने माना कि राजा में देवताओं के गुण होते हैं वह देवता तुल्ले होता है राजा जो दोष्टों का सहार करता है प्रजा का पालन करता है राज्य में नयाय की स्थापना करता है राज्य की सर्वोश शक्ती राज्य के हातों में होती है वह राज्ये का संप्रभू होता है राज्ये का नेटित्व करता संचालन करता समस्नीतियों का नेंतर्ण करने वाला संचालन करने वाला ववेस्था करने वाला होता है राज्या में इंद्र, पवन, यम, सूरे, अगनी, वरुन, चंद्र, कुबेर आधी देवताओं की गुण होते हैं वह इन गुणों की राजा में प्रधानता होती है लेकिन शुक्र के नुसर सभी राजा देवताओं की गुण वाले व्यक नहीं होते हैं शुक्र ने माना कि जिस राजा में सत्व गुणों की प्रधानता होती है वह देवतुल्य होता है राजा जो राज्य की संपून शक्ती का नित्वित करता होता है समझ शक्तियां राजाओं के हाथों में होती है राजा की गुण शुक्र कहनू सर राजा में देवताओं की गुण होते हैं वह देवतुल्य होता है राजा, बुद्धिमान, सासी, मर्यादित होता है राजा को काम, क्रोध, मों, माया, मत, आदी से दूर रहना चाहिए वह बुद्धिमान व्यक्तियों से संपर्क में रहे उनसे द्वेश्ता ना रखे गुरुओं का सम्मान करे, गुरुओं की सेवा करे इंद्रियों को वश में रखने वाला व्यक्ति हो, शास्त्रों का ग्याता हो ये शुक्री ने राजा के गुरुओं के संबंद में अपने विचार प्रस्थुत की है राजा की कर्तव्य, शुक्र के नुसार राजा के निमने प्रभ्मों कर्तव्य होने चाहिए वह प्रजा की रक्षा करे, प्रजा का पालन करे, राज्जी में नहय की स्थापना करे, दुस्तों का नाश करे, यग करे, शत्रूं का नाश करे, सैना को अधिक शक्तिशाली बनाए राजा की दिनचरिया, शुक्र ने कोटिली के अनुसार राजा की दिनचरिया का वर्णन की है, शुक्र ने माना कि राजा की कठोर दिनचरिया होनी चाहिए, राजा की प्राते काल से लिका रातरी कालता है, कब किस प्रकार से कौन सा कारे, वो दिनचरिया अनुसार होना चाह प्रते एक दिन राजा की जो दिनचरिया है वह तीश मूर्तों के अनुसार होने चाहिए और ये 48 मिनिट के अनुसार होने चाहिए और इस मूर्त के अनुसार, तीस मूर्तों के अनुसार राजा को कब किस प्रकार से कौन सा कारे करना है वह कारे का वेभाजन शुक्र ने किया है और ये जो दिन्चरिया है वह अत्यंत कठोर दिन्चरिया के रूप ने शुक्र ने प्रस्तुत किया है शुक्र ने ये भी माना कि राजा का जो जेश्ट पुत्र है वह युवराज होना चाहिए और उसे उत्राधिकारी न्यूक्त किया जाना चाहिए उत्राधिकारी न्यूक्त करते समय सोज समझ कर उत्राधिकारी को न्यूक्त करना चाहिए और उत्रादिकारी जो यूराज के रूप में न्यूक्त होता है उसमें वह सभी गुण होने चाहिए जो राज्जे का नेथित्व कर सके राज्जे का संचानन कर सके साथ में यूराज को में भी वो सभी गुण होने चाहिए जो राजय में होते हैं वहाँ बुरी संगत्ति से और गुणों से दूर होना चाहिए राजय की सत्तापर नियंत्रन धर्म और नीति का नियंत्रन राजय जो समझ शक्तियों का नितित करता है समझ शक्तियां राजय के हाथों में होती है राजय का संप्रभू व्यक्ति होता है लेकिन वह कभी भी अन्याय पुन नीति का पालन नहीं कर चकता है अब राजय की शक् पर नियंत्रन की विवस्ता की गई है और जी ये नियंत्रन विभिन प्रकार के जो विवस्ता है उनका अनुसार राजा की इस शक्ति को सीमित व नियंतित करने का कारे करती है उन विवस्ताओं में धर्म और नीती का नियंत्रन राजा जो राज्य में धर्म का पालन करने वाल प्रमुक व्यक्ति होता है, धर्म की स्थापना करने वाला व्यक्ति होता है, वह है धर्म के अनुसार, पूजा, पाट, यग, हवन करता है, धर्मी का अनुष्ठान करता है, नीती का पालंग करता है, और वह है नीती विरुद कोई भी काम नहीं करता है, अता है धर्म और नीत ति राज्ये में उसे कभी भी किसी भी प्रकार से ऐसा कोई कारे नहीं करने देती है जिससे कि वह सत्ता का गलत उपयोग कर सके, सत्ता का दोर उपयोग कर सके. अते ये धर्ब और निती राजा को गलत कारे करने से रोकती हैं. शैशक परवित्य नेंत्र राजा जो राज्ये का नेत्र करता है, समस्कोश का नेत्र करता है, उसकोश का उपयोग वह प्रजा के कल्यान के लिए करता है, प्रजा की रक्षा के लिए करता है, राज्ये की रक् परेके से अनाफशक रूप से भरने का कारें नहीं करता है, कोश का जो उपउयोग है सही रूप से करता है और कोश के लिए जो कर नीती है, वह सही उस्दिश्यों को लेकर संचालिध करता है कोश को भरने के लिए कोश को अधिक से अधिक संगरन करने के लिए वह ऐसा कोई कारे नहीं करता है जिससे की अन्है पुन नीती का पालयन हो और जनता को कर्ष्ट महुचे मंत्रियों वह सभासतों से परामश राजा जो भी कारे करता है वह मंत्रियों, योग्य अधिकारियों, सभासदों के परामश्य करता है राज्य में राज्या की सहता के लिए योग्य मंत्रियों होते हैं योग्य अधिकारियों होते हैं, सभासद होते हैं और राज्या जो प्रतेकारिय करता है वह इनके परामश्य करता है राजा समय आवशक्ता परिस्तित नुसर मंत्रियों से योग अधिकारियों से सभासदों से परामश करता है और शुक्री ने माना कि मंत्रियों को अधिकारियों को और सभासदों को परामश निर्भीकता से देना चाहिए और राजा को इनके परामश अनुसर कारे करना जो अन्याय पूर्ण होगा जन्ता वा जन्मत का नियंत्रन राजा की जो सत्ता है उस पर जन्ता वा जन्मत का नियंत्रन भी होता है राजा जो प्रजा का पालन करने वाला प्रजा की रक्षा करने वाला है वह प्रजा का कल्यान करता है राजा जन्ता पर कभी भी किसी भी प् वाता है जो अन्याय पुन हो अत्याचार पुन हो राजा कभी भी अन्याय पुन कारे नहीं करता है यदि जनता के विरुद वह अन्याय पुन नीती का पालन करता है अत्याचार करता है जनता से अनावशक कर वसूल करता है तो निश्चित दोर पर जनता राजा की निंदा कर स अतै राजा इस बात पर विशेश दियान रखता है कि उससे जनता की का अधिक साधिक कल्यान हो वह है जनता के विरूद कभी भी ऐसा कोई गलत कारे नहीं कर सके है। राजा की जो दिन्चरिया है वह जो तीस मूरतों में बटीवी है प्राते काल से लेकर रातरी काल तक उसे कब किस प्रकार से कौन सा कारे करना है वह मूरतों में विभाजित दिन्चरियान उसार वह कारे करता है और ये जो दिन्चरिया है कठोर होती है अतै राजा की जो गु शाश की दैट्वों की पालना राजा हमेशा प्राय नीतिगत कारियों को संचालित करता है राज्ये का नेतित करता है समय वह कभी भी ऐसा कोई कारे नहीं करता है जो शाश की नीतियों के विरुध हो राज्ये के विरुध हो यदि राजा ऐसा कोई गलत कारे करेगा तुसे लौकिक और परलौकिक दुश्परिणामों का सामना करना पड़ेगा ताजा जो प्रजा की रक्षा नहीं कर सकता प्रजा का कल्लैन नहीं कर सकता उसे देवता नश्ट कर देंगे ऐसा राज्य अधिक दिनों तक संचालित नहीं हो सकता अते राजा इस बात पर विशेज दिहान रखता है कि वो शाशक की नीतियों के विरूद को कभी भी किसी भी प्रकार से कोई गलत कारे नहीं करे राजा की सत्ता पर निम्न वैवस्ताओं के द्वारा राजा सदेव प्रजा के कल्यान है तू प्रजा के पालन है तू राज्य की रक्षा है तू कारे करता है राजा इस बात पर हमेशा विशेश जिहान रहता है कि उसके द्वारा जो भी कारे हो वह है प्रजा के कल्यान के लिए हो अत्य निम्न वेवस्ता है राजा की सत्ता को नियंतरित रखने का सीनित करने का कारे करती है और राजा की कारे का जो देश होता है वो प्रजा की रक्षा करना प्रजा का कल्यान करना और शत्रों का नाश करना होता है धन्यवर